की दरिया बिछानी बंद करो, राम मंदिर में घंटा बजाना बंद करो। जिस राम मंदिर में सोलह ट्रस्टी है उनमें एक भी S C S T OBC का नहीं है। जितने बड़े बड़े नेता हैं उनके सबके दामाद मुसलमान हैं। फिर वो किस मुंह से कहते हैं कि ये मुसलमानों ने देश का नाश कर दिया? अपनी लड़कियां, भतीजी, भांजी सब उनको दे रहे हैं, इस संख्या बढ़ा रहे हैं उनकी, और फिर ऊपर से कह रहे हैं कि उन्होंने देश का नाश कर दिया, वो देश के खिलाफ है। चैलेंज कर रहा हूं मैं आपके चैनल के माध्यम से, और खासकर अपने उन तीन सौ सांसदों को जो हमारे लोकसभा में बैठे हुए हैं, और आने वाले चुनाव में आपको वोट की ताकत से बहिष्कार करके हराने का भी काम करेंगे हम।
तमाम लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, तमाम लोग एकजुट हो रहे हैं और आज यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में महासभा रखी गई ओबीसी समाज की, तो उसी के चलते यहाँ तमाम जो लोग हैं वो जुड़ रहे हैं। हमारे साथ हैं विजेंद्र यादव जी। तो विजेंद्र यादव जी, क्या कुछ करने का आप लोगों ने ठानी है जो इस तरीके से महासभाएं लगा रहे हैं? आपको डर नहीं लगता इस सरकार से?
देखिए, सबसे पहले तो मैं JANHit AWAZ को जो है साधुवाद देता हूं, जो बहुसंख्यक समाज की आवाज़ पिछले कई सालों से उठाकर सरकार तक और बहुसंख्यक समाज तक पहुंचाने का काम कर रही है। देखिए, आपने प्रश्न पूछा कि आपको डर तो नहीं लगता है। आज जो ओबीसी महासभा के नेतृत्व में जो राष्ट्रमाता सावित्रीबाई फूले, जननायक कर्पूरी ठाकुर और फातिमा शेख की जयंती के अवसर पर आज तमाम देश भर के बहुसंख्यक समाज के साथ साथ ओबीसी के लोग आज यहाँ इकट्ठे हुए हजारों की संख्या में। और आज इस प्रोग्राम का एक ही लक्ष्य है कि जो दस साल बाद जो देश में जनगणना होती है, उस जनगणना में S C S T O B C के साथ, एस सी एस टी के साथ ओबीसी की जातिवार जनगणना कराकर उसको उसकी हिस्सेदारी संख्या के हिसाब से दी जाए। लेकिन निरंतर पिचहत्तर वर्ष से ये आवाज़ उठती रहती है, लेकिन कोई भी सरकार, चाहे वो CONGRESS की रही हो चाहे वो भाजपा की रही हो, वो इस मांग को नहीं मानती है और कभी भी ओबीसी की जनगणना नहीं कराई। इसलिए पूरे देश के अंदर डब्ल्यूटीपी पैगाम यदुवंशी महासभा लगातार निरंतर ओबीसी महासभा को साथ लेकर रामलीला मैदान हो या पूरे देश में जंतर मंतर हो, जन जागरण अभियान के माध्यम से पूरे देश भर में जातिवार जनगणना और ईवीएम हटाओ बैलेट पेपर लाओ का और बहुसंख्य समाज के सभी मुद्दों पर लड़ाई लड़ रही है। अब कहीं ना कहीं बहुसंख्य समाज रोड पर उतर रहा है, जन जागरण अभियान के माध्यम से जागरूक हो रहा है और आने वाले चौबीस के चुनाव से पहले कहीं ना कहीं देश का बहुसंख्य समाज जो नब्बे प्रतिशत इस देश के अंदर है, जिसको मूल निवासी भी बोलते हैं, वो अब जागरूक हो चुका है। वो कहीं ना कहीं अब अपनी लड़ाई के लिए, हक अधिकार के लिए, अपने आने वाले बच्चों को हक देने के लिए अब रोड पर निकल चुका है। और इसी के लिए डब्ल्यूटीपी निरंतर रामलीला मैदान के अंदर नौ, आठ, नौ, दस और ग्यारह मार्च को फिर से पूरे बहुसंख्य समाज को एकजुट कर, सभी संगठनों को लेकर देश में होने वाली जातिगत जनगणना ओबीसी की कराकर उसको हक अधिकार दिलाने के लिए उसकी लड़ाई के लिए तैयार बैठी हुई है और 9, 10, 11 को वो रामलीला मैदान के अंदर लाखों की संख्या में लोग पहुंच रहे हैं। देखिए, ओबीसी समाज देश के अंदर 70 से 72 करोड़ के रूप में है, हर दूसरा व्यक्ति ओबीसी है और सबसे ज्यादा ओबीसी का हक अधिकार छीन रहा है, क्योंकि ओबीसी आरएसएस की दरिया बिछाना बंद कर देगा, राम मंदिर में जाना बंद कर देगा, उस दिन ओबीसी के हक अधिकार को कुछ छीन नहीं सकता। इसलिए मैं अपने ओबीसी भाइयों को आज इस ओबीसी महासभा के प्रोग्राम के माध्यम से कहना चाहता हूं कि आप जागरूक हो जाइए, आरएसएस की दरी बिछाना बंद करिए और राम मंदिर के घंटे बजाना बंद करिए और अपने बच्चों का अपने हक अधिकार के लिए लड़ाई लड़ना सीख लीजिए, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपका हक अधिकार बच चुके। क्योंकि आज पूरे देश में 40 केंद्रीय विश्वविद्यालय में एक भी ओबीसी प्रोफेसर नहीं, आज सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के अंदर एक भी ओबीसी जज नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं कॉलोजियम सिस्टम, कहीं इंटरव्यू व्यवस्था की वजह से आईपीएस आईएएस नहीं लग रहे, ब्लैक पेपर से हो जाता है चुनाव तो हमारी जो है वोट की ताकत बच सकती है, लेकिन ईवीएम ने हमारी वोट की ताकत को भी खत्म कर दिया। कहीं ना कहीं बचा कुचा है हमारे पास आरक्षण, जिसकी लड़ाई हर संगठन लड़ रहा है, हर पार्टी बात करती है, लेकिन जब गेल बेल रेल हवाई अड्डा सब बिक जाएगा तो ये आरक्षण ऑटोमेटिक खत्म हो जाएगा, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर में तो आरक्षण की कॉलम ही नहीं होगा। इसलिए कहीं ना कहीं आज बहुसंख्य समाज के लोगों को अपने महापुरुषों के बनाए रास्ते पर चलते हुए एकजुट होकर पूरे देश के अंदर अपने गांव में जा जाकर, शहर में जा जाकर, रथ यात्रा के माध्यम से महापुरुषों के बनाए रास्ते पर चलते हुए, बहुसंख्य समाज के हक अधिकार की बात बताते हुए, बहुसंख्य समाज के महापुरुषों के इतिहास को बताते हुए, और किसने 75 वर्ष में कौन से वो मनुवादी लोग हैं, कौन सी वो पार्टी है जिसने हमारे हक अधिकार छीनकर 10% के लोगों को 90% काबिज करे बैठे हैं देश के अंदर, उनकी पोल खोलनी है और अपने बच्चों को हक अधिकार दिलाना है।
अच्छा, जातिगत जनगणना जो आप हमेशा लगातार मैंने देखे है कई आंदोलन होते हैं लेकिन उसका असर नहीं पड़ता है। जातिगत जनगणना कराने से सरकार क्या डरती है?
देखिए, बिल्कुल डरती है। नहीं जो 75 वर्ष से ये मांग जो है CONGRESS के राज में भी चली और भाजपा के राज में भी अब चल रही है। क्यों नहीं कराना चाहती? वो इसलिए नहीं कराना चाहती जो सदियों से और खासकर आज़ादी के 75 वर्ष से जो 10% के मनुवादी लोग हैं वो न्यायपालिका, राजनीति और कार्यपालिका पर 90% कब्जा जमाए बैठे हैं। मैं ये पूछना चाहता हूं आपसे, जब मेरी संख्या 2% है तो मैं 90% कैसे मैं आईपीएस, आईएएस और जजों की उसमें बैठा हूं? क्यों 75 साल में 350 परिवार ही ऐसे हैं जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में जज बनते हैं? क्यों?
क्यों इस देश का जो 140 करोड़ लोग हैं, जिसमें 90 प्रतिशत बहुसंख्यक समाज के लोग हैं, जो अच्छा पढ़ते भी हैं, योग्य भी हैं, लेकिन उनको इंटरव्यू में काट कर जज बनने से रोका जा रहा है। इसलिए हमारी ये मांग है कि कहीं ना कहीं ये इंटरव्यू व्यवस्था भी खत्म की जाए और ये जो ईवीएम है इसको हटाकर बैलेट पेपर से चुनाव कराए जाएं ताकि वोट की ताकत को बचाया जा सके। और प्राइवेट सेक्टर अगर आपने कर दिए तो प्राइवेट सेक्टर में भी हमारी आरक्षण की व्यवस्था करनी चाहिए। और ये ठेकेदारी प्रथा जो है ये दोबारा से अंग्रेजों की तरह हमें गुलाम बनाया जा रहा है। जहाँ चालीस हजार रुपये सैलरी है, वही ठेकेदार जिसने ठेका लिया वो पंद्रह हजार रुपये हमारे को देगा, तो वो पैंतीस, वो पच्चीस हजार रुपये कहाँ जाएगा? कहीं ना कहीं वो उन्हीं नेताओं के खाते में जाएगा और हम बंधुआ मजदूर बनेंगे। इसलिए ठेकेदारी प्रथा भी खत्म होनी चाहिए और परम, परम, परमानेंट नौकरी मिलनी चाहिए। और कहीं ना कहीं जातिगत जनगणना कराकर, ओबीसी की भी जनगणना कराकर, एस सी एस टी के साथ, पेड़ पक्षियों के साथ उसको भी उसके अधिकार दिलाए जाए, उसकी संख्या के हिसाब से न्यायपालिका, राजनीति और कार्यपालिका में उसकी हिस्सेदारी दिलाई जाए। अब हमारे को आज सत्ताईस परसेंट आरक्षण मिला हुआ, लेकिन अब तक पिछहत्तर वर्ष में ग्यारह परसेंट ही आरक्षण ओबीसी को मिल पाया। जो पंद्रह परसेंट जो है एससी को मिला हुआ वो आज तक साढ़े सात पे पहुंचा हुआ, जो साढ़े सात वाला वो तीन परसेंट पे पहुंचा हुआ। तो मैं ये कहना चाहता हूँ,
तो आप चाहते हैं कि आरक्षण और बढ़ जाना चाहिए और मिलना चाहिए।
देखिए ओबीसी का जो आरक्षण हमारा सत्ताईस प्रतिशत है वो कहीं ना कहीं आज हमारी संख्या के हिसाब से कम से कम चालीस से पचास प्रतिशत हमारे को आरक्षण मिलना चाहिए, तब ओबीसी को उसका हक मिलेगा। तो हम कब कह रहे हैं? और हम
जनरल कैटेगरी वाले तो बोलते हैं कि इतना आरक्षण मिला हुआ है उसके बावजूद भी आप लोग जो है दंगा काटते हैं, आप आपके अंदर काबिलियत नहीं है इसलिए आरक्षण के तहत आप लोग जो है आगे बढ़ते हैं।
देखिए ये बेवकूफ़ बना रहे हैं, गुमराह करते हैं और इसमें मीडिया का सबसे बड़ा रोल है। आरक्षण वालों ने ना तो आज तक देश को लूटा, एक भी भ्रष्टाचारी आरक्षण वाला नहीं है। देश के अंदर आज तक कोई भी ऐसा हमारा नहीं है जो बैंक को लूट के देश विदेश भाग गया हो। ये सब वही सामंतवादी लोग हैं, जनरल कैटेगरी के लोग हैं जो बैंकों को भी लूट रहे हैं, जो सरकारों को भी लूट रहे हैं, जो भ्रष्टाचार कर रहे हैं, हमारा हक अधिकार छीन रहे हैं, वही तो देश को छोड़ के भाग रहे हैं। हमारा तो एक भी नहीं आज तक। फिर दूसरी बात यह है,
लेकिन सवर्णों को अब दस परसेंट आरक्षण मिल गया है।
ऐसा है देखिए वो बहत्तर घंटे में आरक्षण लागू कर दिया।
हाँ।
मंडल आयोग के लिए हमने जो है नब्बे से लेकर तिरानवे तक पता नहीं कितना संघर्ष किया, कितना बलिदान दिया, कहाँ कहाँ हमारे खिलाफ जो अभियान चला गया सर्वर्ण समाज की ओर से, फिर जाकर वो तिरानवे में हमारा लागू हुआ और आज तक हमें नहीं मिल पाया।
हाँ।
तो कहीं ना कहीं बहत्तर घंटे में जो आरक्षण ई डब्ल्यू एस का जो दिया गया है वो इलीगल है, वो संवैधानिक नहीं है, वो कहीं ना कहीं पावर का इस्तेमाल कर कर उसको दिया गया। मैं ये पूछना चाहता हूँ, जब सौ पर
तो आप लोग आप लोगों की यानी कि आप लोगों की इतनी पावर नहीं है, आप लोग एकजुट ही नहीं है, क्योंकि आप ही लोगों में से जो OBC समाज है वो अपने आप को हिंदू बताता है, कट्टर हिंदू बताता है।
देखिए, ये देश ना पहले हिंदू राष्ट्र था, ना ये हिंदू राष्ट्र कभी बन सकता है।
हम्म हम्म
अगर ये हिंदू राष्ट्र देश बन सकता है, देश का प्रधानमंत्री कह रहा है, तो आज राष्ट्रपति से लेके प्रधानमंत्री से लेके कैबिनेट मंत्री से लेके चुनाव आयोग से लेके सारी सरकारी संस्थानें कौन है? हिंदू चला रहे। तो फिर क्यों नहीं क्यों नहीं घोषणा कर देते?
प्रधानमंत्री भी खुद OBC है।
जैसे नोटबंदी की घोषणा आठ बजे कर देते हैं और कोरोना की आठ बजे कर देते हैं, लॉकडाउन लगा देते हैं आठ बजे।
हाँ।
तो मैं कहना चाहता हूँ आठ बजे आकर आज कह दीजिए हिंदू राष्ट्र बना दिया हमने।
हाँ।
ये बिल्कुल हमारे को बांटने का काम किया जा रहा है, क्योंकि हिंदू को धर्म के नाम पर बांटकर ही हमारी वोटों की ताकत को ये लेकर ऐसा है।
तो क्यों बट रहे हैं धर्म के नाम पे, आखिर लोग क्यों बट रहे हैं?
यही तो जन जागरण अभियान चला हुआ कि आरएसएस की दरिया बिछानी बंद करो, राम मंदिर में घंटा बजाना बंद करो। जिस राम मंदिर में सोलह ट्रस्टी है उनमें एक भी S C S T OBC का नहीं है। और उस आंदोलन को किसने लड़ा, कौन किसने गोलियां खाई? S T S T OBC के लोगों ने खाई। तो कहीं ना कहीं ये सरकार हमें बांटने का काम कर रही है। इनके ये कहते हैं कि मुसलमानों को ये देश का नाश कर दिया। मैं कहना चाहता हूँ जितने आरएसएस और BJP के लोग हैं, जितने बड़े बड़े नेता हैं, उनके सबके दामाद मुसलमान हैं। फिर वो किस मुंह से कहते हैं कि ये मुसलमानों ने देश का नाश कर दिया?
हाँ।
अपनी लड़कियां, भतीजी, भांजी सब उनको दे रहे हैं, इस संख्या बढ़ा रहे हैं उनकी, और फिर ऊपर से कह रहे हैं कि उन्होंने देश का नाश कर दिया, वो देश के खिलाफ है।
हाँ।
ये सब दो में ये गुमराह कर रहे हैं धर्म के नाम पर।
तो गुमराह कर रहा करा जा रहा है ना तो।
इसमें सबसे बड़ा रोल है मीडिया का, और मीडिया पैकेज से चलती है। चौदह से बाईस के अंदर इस मीडिया ने झूठ को सच और सच को झूठ दिखाना किया। ये तो हमारे यूट्यूब चैनल हैं जो हमारी आवाज़ को सच्चाई से देश की सरकार तक और देश के लोगों तक पहुंचा रही है, वरना आज बहुत बुरी हालत है देश के अंदर हमारे लोगों की। हमारी जो सच्चाई है उसको तो दिखा नहीं रहे। और जो मोदी जी जो है बच्चों को पढ़ा रहे हैं, मैं मोदी जी से पूछना चाहता हूँ कि बच्चों को पढ़ाने के लिए तो टीचर है, कॉलेज में प्रोफेसर है, आप जो है जो हमारा अधिकार की बात है, जो बेरोजगारी है, महंगाई है, जो देश के अंदर विकास की बातें हैं, उसको आप करिए।
हाँ। कहाँ है महंगाई? जनता तो बोलती है जो आते हैं धरना प्रदर्शन करते, भैया है ही नहीं, महंगाई नहीं है। वो कौन लोग हैं जिनके लिए महंगाई नहीं है?
देखिए, देखो वे लोग वही दस परसेंट के लोग हैं और वो सही बोलते हैं। उन, उन्होंने तो देश को लूट लिया, सारी संपत्ति तो उन्हीं के पास है, दस परसेंट के लोगों के पास। जो गरीब लोग हैं, महंगाई का तो उसको पता ना, जिसकी किचन जो आज इतनी महंगी हो गई है, सिलेंडर आज जो है ग्यारह सौ रुपये तक पहुंच गया है, और सब्जी से लेकर अनाज से लेकर कोई चीज़ देख लो, तेल दो सौ, दो सौ, तीन सौ, घी हज़ार हज़ार रुपये पहुंच गया। कहीं ना कहीं गरीब मार लग रही है। और मैं यही कहना चाहता हूँ आपके चैनल के माध्यम से देश के प्रधानमंत्री को, अगर आप सही मायनों में OBC हो तो OBC की एक जो मांग है एस सी एस टी जनगणना के साथ OBC की भी जातिगत जनगणना कराकर उसको उसकी संख्या के हिसाब से आरक्षण दिया जाए, उसको न्यायपालिका राजनीति में हिस्सेदारी दिलाया जाए, और राजनीति के अंदर भी जो आज तक हमारे पंचायत में, नगर निगम में, जो अलग अलग राज्यों में जो हमारे को आरक्षण मिला हुआ, वो एमएलए और एमपी में भी हमारे को OBC को एससी एसटी की तरह आरक्षण की व्यवस्था भी की जाए, ये भी OBC की मांग है इस माध्यम से।
जिस देश में बीबीसी फाइल को बैन कर दिया जा रहा हो, आपको लगता है कि आपकी इन मांगों को माना जाएगा और वो उसको रखेंगे?
देखिए, ये एक घंटे में मानी जा सकती है मांगे और एक घंटे में प्रधानमंत्री हट सकते हैं। वो कैसे हट सकते हैं? हमें चौबीस और तेईस हाँ चैलेंज कर रहा हूं मैं आपके चैनल के माध्यम से, और खासकर अपने उन तीन सौ सांसदों को जो हमारे लोकसभा में बैठे हुए हैं, जो आज सैंतालीस मंत्री बने बैठे हैं, अगर वो अपने जमीर को जगा ले और प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कर प्रधानमंत्री को ये कह दे, अगर हमारी जाति जनगणना नहीं होती है, आरक्षण नहीं बचता है, संविधान नहीं बचता है, ईवीएम नहीं हटती है, तो हम कल आपकी पार्टी से इस्तीफा दे देंगे और अपनी सरकार बना लेंगे।
चैलेंज कर रहे हैं आप,
क्या हाँ, दो सौ बहत्तर में सरकार बनती है, तीन सौ से ज्यादा हमारे सांसद बैठे हुए, क्यों नहीं हो सकता?
अपनी सरकार बना लेंगे।
संख्या बल बड़ा महत्व रखता है, और संख्या किसके पास है? हमारे पास है। आज तीस राज्यों के अंदर सरकार हमारी बन सकती है अगर हमारे विधायक अगर अपनी पार्टी लाइन से अलग हटकर एकजुट होकर अगर वहां इस्तीफा देते तो सारी सरकारें हमारी है। कैसे प्रधानमंत्री नहीं झुकेगा? लेकिन हमारे सांसदों को मैं कहना चाहता हूं आज यहाँ ओबीसी महासभा के माध्यम से, आपने हमारे समाज की वोट ली, हमारे हक अधिकार की आवाज नहीं उठाई। अगर आज आपने हमारी आवाज को आवाज नहीं मिलाया और ओबीसी जातिवार जनगणना नहीं कराई, आरक्षण को नहीं बचाया, संविधान को नहीं बचाया, तो आने वाले टाइम में तेईस के और चौबीस के लोकसभा में ये बहुसंख्यक समाज आपको वोट की ताकत से बहिष्कार करेगा, आपको समाज से बहिष्कार करेगा, आपके घर का घेराव करेगा, आपके आ, आपके आवास का, आपके लोकसभा क्षेत्र का वहां घेराव करेगा, आपके पुतले दहन करेगा और आने वाले चुनाव में आपको वोट की ताकत से बहिष्कार करके हराने का भी काम करेंगे हम। इसलिए जागरूक होकर इस आने वाले सत्र में जो इकतीस तारीख से शुरू हो रहा है, इसके अंदर हमारी ओबीसी जनगणना कराने की मांग को एक सुर में उठाकर इसको पूरा कराने का काम करो, वरना तेईस और चौबीस के अंदर यही बहुसंख्यक समाज आपको वोट की ताकत से उखाड़ फेंकने का काम करेगा।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ थे विजेंद्र यादव, हमेशा से सामाजिक आंदोलन करते आए हैं, हमेशा से समाज की आवाज उठाते आए हैं, बुलंद करते आए हैं, एससी एसटी ओबीसी समाज को लेकर के हमेशा चलने वाले विजेंद्र यादव ने आज जो चैलेंज किया है वो तमाम लोग सुन ले और समझ ले कि किस तरीके से ठगा जा रहा है एससी एसटी ओबीसी समाज को। वो अपने हक अधिकारों को जो भूल गया है उसी को चलते, उसी के चलते आज विजेंद्र यादव ने अपनी बातें रखी और चैलेंज किया है उन सांसदों को जो अपनी सरकार और अपने पद को छोड़ने से डरते हैं और तमाम जो लोगों की दरियां बिछाते हैं उस पर खुला चैलेंज किया है। इस पर आपका क्या जवाब है, क्या आप सोचते हैं, अपनी राय भी जरूर दीजिए। इसी के साथ देखते रहिए JANHIT AWAZ, मेरे सहयोगी धर्मेंद्र के साथ में पूजा, कॉन्स्टिट्यूशन क्लब दिल्ली।